नारायण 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 नारायण। नारायण समारम्भां शंकराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वंदे गुरुपरम्पराम्। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करं लोकशङ्करम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ध्यानमूलं गुरोर्मूर्ति पूजामूलं गुरोपदं मन्त्रमूलं गुरोर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरोर्कृपा। <clears throat> Narayan Narayan Narayan. गुरु के द्वारा जो <clears throat> कहा जाए वही मंत्र स्वरूप हो जाता है। अटूट श्रद्धा जो गुरु में हो तो गुरु के द्वारा प्राप्त जो भी प्राप्त हो उसको प्रसाद स्वरूप ग्रहण करना चाहिए। मंत्र मूलम गुरुर्वाक्यम, ऐसा रहता है। <clears throat> एक संत एक बार अपने साधना काल में घूमते घूमते गंगा किनारे एक दूसरे वृद्ध संत के पास गए। अनुभवी वृद्ध संत, वे वृद्ध संत, विद्वत वरिष्ठ ऐसे संत के पास वो घूमते घूमते गए। उन्होंने कहा, महाराज देखो हम आपके पास आए हैं। बोले, अच्छा बताओ क्या चाहते हो तुम, क्या चाहिए तुम्हें? बोले, महाराज मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस दो बातें जो हैं मुझे सताती रहती हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। एक तो भगवान का भजन जो है मेरा वो नियमित नहीं है और मुझे तृप्ति भी नहीं है।
जैसे प्रहलाद को जब भगवान प्रकट हुए, बोले, मांग लो, क्या मांगते हो? प्रहलाद बोले, महाराज, हमें वैराग्य नहीं है। भगवान से बोले, भगवान, मुझे वैराग्य नहीं है, मेरी भक्ति कमज़ोर है। भगवान मुस्कुराए, बोले, तुम्हें वैराग्य नहीं है, बिना वैराग्य के ही तुम, तुम्हारे सामने भगवान प्रकट हो गए, बिना भक्ति के ही भगवान प्रकट हो गए। बोले, नारद भक्ति दर्शन में आता है। बोले, भगवान जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है, मुझे तृप्ति नहीं है। मैं तृप्त नहीं हूँ मेरी भक्ति से, मेरा वैराग्य से मैं तृप्त नहीं हूँ। अब ये संत भी अच्छे संत थे, लेकिन देखो दूसरे संत से मिलने गए तो वहाँ उन्होंने बोला कि, हे प्रभु, मैं गुरुवर, मैं तृप्त नहीं हूँ, मेरा भजन जो है वो नियमित नहीं है, कम है। दूसरी एक और समस्या मेरे सामने आती है। कभी कभी मेरे अंदर गुरुजन के प्रति दोष दर्शन बुद्धि बन जाती है। बोले हाँ ये तो बड़ी समस्या है। दोष दर्शन बुद्धि बनना ये तो बड़ी समस्या है। <clears throat> बोले, पहली जो तेरी भक्ति से संबंधित है, ये उसी से जुड़ी हुई है। गुरुजनों में तेरी कभी कभी जो दोष दर्शन बुद्धि तेरी बनती है, वो उसी के कारण तुम्हारी भक्ति भी थोड़ी हिल जाती है। एक तो तुम ये समझ लो कि भगवान कौन है, कैसे हैं, जिनसे आप प्रीति करना चाहते हो, जिनका भजन आप बढ़ाना चाहते हो, वो कौन है, वो कैसे हैं। तो वयोवृद्ध संत ने रामचरित मानस की चौपाई सुना दी। उमा राम स्वभाव जेहि जाना, ताही भजन तजी भावना आना। बोले, भगवान का जो स्वभाव जान जाए, वो कितने उदार हैं। हम्म यदि तुम भक्ति मार्गी हो तो भगवान की उदारता को देखो, ज्ञान मार्गी हो तो सच्चित आनंद स्वरूपता को देखो। लेकिन भगवान का स्वभाव यदि तुम थोड़ा सा भी जान गए तो फिर तुम्हें कभी ऐसा नहीं लगेगा कि भगवान में मेरा प्रेम कम हो रहा है।
क्योंकि भगवान इतने सरल और उदार चित्त हैं कि तुलसी दल मात्रेण जलस्य चुलकेन वा। मतलब तुलसी का एक छोटा पत्ता होता है ना। तुलसी दल मात्रेण जलस्य चुलकेन वा विक्रीणीते विक्रीणीते, बिक जाते हैं एक तुलसी के पत्ते के लिए, जल की बूंद के लिए। हाँ बिल्कुल कोई जल ऐसे चुल्लू भर जल भगवान के लिए अर्पित कर दे। एक तुलसी का पत्ता, तुलसी दल मात्रेण जलस्य चुलकेन वा विक्रीणीते स्वमात्मानं भक्तेभ्यो भक्त वत्सला। भक्ति रसामृत सिंधु में आया है। तुलसी का दल एक छोटा सा, तुलसी दल मात्रेण जलस्य चुलकेन वा विक्रीणीते स्वमात्मानं भक्तेभ्यो भक्त वत्सला। इतने उदार चित्त भगवान है कि एक तुलसी दल उनको चढ़ा दो, प्रसन्न हो जाते हैं, थोड़ा सा जल अर्पित कर दो, प्रसन्न हो जाते हैं। अरे जिनका ऐसा स्वभाव हो, उनके प्रति तुम्हारा प्रेम कम ज़्यादा कैसे हो सकता है? तुम्हारा कैसे कोई ऐसी तुम्हारे सामने समस्या आ सकती है? और दूसरे प्रश्न का उत्तर भी पहले में ही छिपा हुआ है। तुम कहते हो दोष दर्शन होता है, लेकिन प्रेम तो कम नहीं होता ना गुरु से? यदि भगवान में दोष दर्शन होता है तो भी प्रेम तो कम नहीं होता ना? बोले, ये कौन सी बात है? ये समझ नहीं आई। बोले, दोष दर्शन हो रहा है, प्रेम कम नहीं हो रहा है, इसको थोड़ा और विस्तार से बताएँ महाराज। बोले, विस्तार समझो उदाहरण से। बोले, आपका कोई अपना है, आपका पति हो सकता है, पत्नी हो सकता है, भाई हो सकता है, बंधु हो सकता है, हम सब लोगों के बता रहे हैं, उन्होंने तो उन्हीं संत के लिए बताया था। आपको कभी कभी उसमें दोष दर्शन हो सकता है, लेकिन क्या अपनत्व कम हो जाता है? क्या प्रेम कम हो जाता है? आप देखो आज के जमाने में कोई व्यक्ति को, किसी व्यक्ति में वास्तविक दोष भी हो, लेकिन वो आपका अपना है, आपका भाई है, आपकी बहन है, आपकी पत्नी, आपका पति, आपके पिता, आपकी माँ, बेटा, बेटी, वो कुछ ऐसा कार्य कर दे कि वो वास्तव में ऐसे ही आपको लगे उसमें दोष दिखे, भले दोष हो तब भी, भगवान में गुरु में तो दोष है ही नहीं, लेकिन भले दोष हो तो भी, लेकिन आपका ऐसा अपनत्व होता है कि आपका कोई प्रेम कम थोड़ी हो जाता है। तो बेटा प्रेम यदि तेरा है तो कभी दोष दर्शन हुआ तो भी क्या हुआ, आया गया, भाव आते हैं चले जाते हैं, लेकिन ये तो शाश्वत संबंध है ना तेरा कि मेरे गुरु मेरे अपने हैं, मेरे प्रभु मेरे अपने हैं, मेरे हरि मेरे अपने हैं, मेरे शिव मेरे अपने हैं, मेरे कृष्ण मेरे अपने हैं। अरे तेरे इष्ट या गुरु के साथ यदि तू प्रेम से लड़ भी लेगा तो क्या हो गया? अपनत्व कभी खत्म नहीं होना चाहिए तेरा।
इसलिए तेरे भजन में कोई कमी नहीं है यदि तेरा अपनत्व है। अपनत्व है यानी प्रेम है। यदि प्रेम है और तू उनका स्वभाव जानता है ठीक से, देखो जैसा भगवान का स्वभाव होता है ना, संत भी, गुरुजन भी भगवान का चिंतन करते हैं, उनके स्वभाव का चिंतन करते हैं, उनका स्वभाव भी वैसे ही बनने लगता है। और हम सब जब संतों का, गुरुजनों का चिंतन करते हैं, हमारा भी वैसे बनने लगता है। तो उमा राम स्वभाव जे ही जाना, ताही भजन तजी भावना आना। और अपनत्व तुम विकसित कर लो। आज इतनी सी बात समझ लो, मन में यदि कोई तुम्हारे किसी के दोष दर्शन आता है गुरु के प्रति, तो ये समझो कि गुरु मेरे अपने हैं, तो वो दोष आएगा और चला जाएगा, दोष दर्शन होएगा और चला जाएगा। और यदि आपका अपनत्व का संबंध कम हो गया, अपनत्व का संबंध में थोड़ी कमी आ गई, प्रेम में थोड़ी कमी आ गई, फिर आपको समस्या हो सकती है, फिर आपकी भक्ति कमजोर पड़ सकती है। अपने होते हैं तो अपनों में दोष दिखता भी नहीं है, जो मेरे अपने हैं मुझे उनमें दोष दिखेगा भी नहीं। यदि दोष हमें दिख रहा है तो हमारे अपनत्व में कमी है, वो हमें हम अपना देखते ही नहीं। ये दोष दर्शन को खत्म करने का बड़ा सरल उपाय है। दूसरा एक प्रश्न <clears throat> प्राय साधकों का रहता है, गुरु महाराज हमारा Antahkaran शुद्ध कैसे हो, Antahkaran शुद्ध कैसे हो? कहते हैं कि वैष्णव कहते हैं कि भाई जैसा खाओ अन्न वैसा हो जाए मन, जैसे पियो पानी और वैसी हो जाए वाणी। ये बड़ा सुना है हमने लोक में, और इस बात में कुछ दम भी है। लेकिन महाराज अभी हमने अन्न भी अच्छा खाया है, सात्विक अन्न खाया है, सात्विक भोजन हुआ है, जल भी हमारा अच्छा है, जल भी हमने पवित्र पिया है, फिर भी Antahkaran कभी-कभी हमारा मलिन होता है। तो अन्न क्या दोबारा से फिर अन्न खाएँ क्या, दोबारा से फिर पानी पिए क्या Antahkaran को निर्मल करने के लिए? बोले नहीं नहीं, Antahkaran है चिंतन प्रधान। जैसा आप चिंतन करेंगे वैसी आपकी उस समय की वृत्ति बन जाएगी, उसी तरह का आपका विचार है, वही वृत्ति है आपकी, जैसी चित्त वृत्ति आपकी बन गई। चित्त वृत्ति ही तो Antahkaran है, यानी विचार है जो वही तो Antahkaran है। Antahkaran कोई अलग से चीज तो नहीं है, मन विचार से अलावा तो कोई और चीज नहीं है। विचार को ही तो आप मन कहते हो ना, मेरा मन ऐसा हो रहा है, तो यानी वो विचार वैसा होता है तो वैसा मन कहते हो आप।
तो उसकी धारा बदल दो आप उसी समय। तुरंत अंतःकरण शुद्ध हो गया, तुरंत मन शुद्ध हो गया। आप कोई साबुन लेके उसको धोने बैठोगे क्या? इससे बड़ी कोई साबुन ही नहीं है। आप जैसे धारा बदली, आप तुरंत जो है ब्रह्म चिंतन में लगा दीजिए, आत्मचिंतन में लगा दीजिए, इष्ट चिंतन में लगा दीजिए, शिव चिंतन में लगा दीजिए, कृष्ण चिंतन में लगा दीजिए। भगवान की लीलाओं को याद कीजिए। भगवान की लीलाएँ भी यदि नहीं याद की हो, क्योंकि लीलाएँ तो तब याद होंगी ना जब स्मृति में आएँगी, जब पहले से लीलाएँ सुनी हुई हो, भागवत इत्यादि की या शास्त्र सुनी हुई हो। यदि इतना भी किसी ने नहीं सुना, भगवान की लीलाएँ नहीं आ रही, तो भगवान के नाम का जप शुरू कर दीजिए। राम राम, कृष्ण कृष्ण, शिव शिव, इतने भर के चिंतन से आपका Antahkaran tatkal शुद्ध हो जाएगा, देर नहीं लगेगी। आपने सुना है ना, कहते हैं कि भाई गंगा जी में नहाए हम, एकदम बोले पाप सारे धुल गए हमारे, सारे पाप धुल गए। गंगा जी में नहाए ना हम तो हमारे सारे पाप धुल गए। तो कहते हैं बाहर आए <laughs> वो फिर ऐसे ही हो गए हम तो। बोले बाहर आए फिर ऐसे ही हो गए, तो आपने ऐसा होने का मौका दिया। वो जो पाप थे वो गंगा जी में गए ही नहीं, पहले पेड़ पे चढ़ के बैठ गए वहीं आसपास। आप गंगा जी से बाहर निकले फिर उन्होंने पकड़ लिया, क्योंकि मेरा ये स्थान बोले बड़ा बढ़िया है, ये पाप को आश्रय देता है। जब आप कोई भी शास्त्र विरुद्ध कर्म या आपके चिंतन में गड़बड़ हो जाए, उस चिंतन में आप गड़बड़ को स्वयं से आप स्वीकृति दे देते हैं। जैसे ही चिंतन आपका गड़बड़ हो जाए, Antahkaran शुद्धि के प्रश्न पर ही उत्तर चल रहा है अभी ये। जैसे ही चिंतन में आपके गड़बड़ी शुरू हो जाए, तुरंत जब चालू कर दें आप, तुरंत तत्काल। सजगता बड़ी जरूरी है। सजगता यदि जीवन में नहीं है तो आपकी साधना जो है, एक बार तो आप बहुत ज्यादा कर लेंगे और कभी आप टाइ टाइ फिस हो जाएँगे, फिर मन में ग्लानि होगी। सजगता इतनी जरूरी है कि जैसे ही मन में कोई विचार उठे, एक खटखटिया बाबा हो गए। वो इसीलिए खटखटिया बाबा उनको लोग कहते थे कि वो एक डंडा रखते थे, गंगा किनारे बैठे रहते थे। जैसे ही मन में कोई ख्याल ऐसा आया, कोई विचार ऐसा आया कि जो उनको उनके भगवान चिंतन से, भगवत नाम के चिंतन से हटाता हो, ठीक उसी समय उन्होंने खटखटा दिया उस डंडे को। इस प्रकार खटखटा दिया कि एकदम मन सजग हो गया, विचार एकदम सजगता वाले आए।
अच्छा हम अपनी बताते हैं। हम जब अभ्यास करते थे तो एक एक विचार पर निगाह रखते थे, बड़ी दृष्टि रखते थे एक एक विचार पर। कभी कभी कोई कोई विचार ऐसा निकल जाता था कि हमें यही समझ नहीं आया कि ये विचार आया कहाँ से। हमने उसके बारे में सोचा भी नहीं, उस तरह का कोई वातावरण भी नहीं, विचार आ गया कोई। हमने सोचा इसका भी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तो उपाय होना चाहिए। इस प्रकार तो यदि विचार की श्रृंखला चल पड़ेगी तो ये तो चलते ही जाएँगे, हमें हमारे चिंतन से हटा देंगे, माला जप रहे हैं और जपने के समय पे हज़ारों विचारों ने घेर लिया है। तो हम पलट के आते थे कि आखिर ये विचार आया कहाँ से? इसके पहले कौन सा विचार था, उसके पहले कौन सा विचार था, उसके पहले कौन सा विचार था? ऐसी श्रृंखला हम तोड़ देते थे, अनेकों उपाय हम विचार को तोड़ने के करते थे। या तो हमारे जप के बीच में आ गया तो हम जप को, जप की जो गति थी वो बढ़ा देते थे। ओम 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 ओम, राम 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 राम, शिव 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 शिव, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय नमः शिवाय, जो भी मंत्र जिसका जैसा हो। और जैसे ही हम गति बढ़ाते थे तो विचार एकदम टूट जाता था और सहज फिर से हमारा जो है जप में ध्यान लग जाता था। अरे एकदम आनंद की अवस्था हमारी आ जाती थी। तो Antahkaran शुद्ध करने के लिए आप कितनी साबुनें रगड़ेंगे वो संभव भी नहीं है। आपका मंत्र, आपका भगवान नाम ही Antahkaran को शुद्ध करने का सर्वोपरि साधन है। आपके खान पान, आपका कर्म, एक चीज हम देखते हैं प्राय प्राय हमें जो पछतावा होता है, ग्लानि होती है, कुछ भी होता है, वो हमारे ही तो कर्म होते हैं। कर्म करने में यदि सावधानी हो जाए तो फिर आपको विशेष कोई ग्लानि होगी भी नहीं। लेकिन कुछ आड़ा टेढ़ा हो भी गया, उस समय फिर भगवान नाम का आश्रय ले लो, परम दयालु हैं, तुरंत आपका साथ देंगे, आपके साथ ही रहते हैं। लेकिन सावधानी से यदि आप कर्म करोगे तो आपका Antahkaran वैसे भी अधिकतर समय शुद्ध ही रहेगा। आपका Antahkaran में मलिन विचार जो हैं वो यदि आपका खान पान, आपका जीवन, आप व्यवहार बड़ी सजगता से करते हैं, एक तो बोलने में थोड़ा सा परहेज करेंगे, वो भी Antahkaran शुद्धि के लिए बड़ा काम आता है। समस्या क्या होती है, हम दो बात बोलनी होती है, उससे ज़्यादा हम चार बात बोल जाते हैं। अब जहाँ हम बोलते हैं जिसको वो चार बात, वहाँ से प्रत्युत्तर में हमें और चार बातें मिलती हैं, वो हमारे चिंतन का विषय बन जाती हैं, उसी चिंतन में हम खो जाते हैं, Antahkaran हमारा फिर गड़बड़ हो जाता है। व्यवहार में जितना कम आप बोले, जितने की जरूरत हो केवल उतना बोले, उससे भी कम बोलेंगे व्यर्थ की चीज़ों से बहुत आपको छुटकारा मिल जाएगा। ना बोलने के नौ गुण बोलते हैं ना, जो कम बोलता है वो बहुत बहुत विषाद, फसाद, झगड़े से बच जाता है। तो अंतःकरण शुद्ध होने में ये सामान्य छोटी मोटी बातें हैं, रोज हमारे व्यवहार काल में आती है। मैंने आप लोगों को बहुत बड़ा साधन कोई ऐसा नहीं बताया कि आप पद्मासन बांधकर घंटों तक बैठे रहें तब आपका अंतःकरण शुद्ध होगा। सरल से उपाय जो आप आसानी से कर सकते हैं वो आपको बताए। अपने खान पान में, भोजन में आप ध्यान रखें। आपका भोजन ऐसा सात्विक होना चाहिए, जितना आपको खाना है उससे थोड़ा कम खाइए, बहुत ज़्यादा नहीं खाइए। देखो आपको हल्कापन महसूस होगा। जो लोग एकादशी का व्रत ठीक से रखते हैं वो शाम को हल्का भोजन वो लेते हैं, या नॉर्मल दिनों में भी आप शाम को हल्का भोजन लो, सुबह आंख जल्दी खुल जाती है। मन में सात्विकता ऐसी रहती है कि सुबह जल्दी आंख खुल जाती है, बड़ा हल्कापन फील होता है। शरीर में हल्कापन कम भोजन करने से रहता है, सात्विक भोजन करने से रहता है, वो भी हमारे अंतःकरण शुद्धि का ही एक उपाय है। बड़े उपाय हैं, उपायों की कोई कमी नहीं है। लेकिन यदि कहीं फंस जाओ और कोई उपाय नहीं कर पाए तो सबसे बड़ा, सबसे सटीक, सर्वोपरि सरल उपाय है भगवान नाम के जप में लग जाओ। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। दीन दयाल, बस पुकारना शुरू कर दो भगवान को तुरंत। बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। उस समय तो वही संकट है ना, अंतःकरण मलिन हो रहा है, मन खराब हो रहा है, भगवान का जप करना चाह रहे हो, नहीं हो पा रहा है, तो धारा तेज कर दो भगवान के जप की। खूब जोर जोर से जपने लग जाओ, खूब तेज तेज जपने लग जाओ। अनेकों साधन हैं जो आपको जच जाए, सो आप प्रयोग कर लें। इसलिए दो बातें आज आपको बताई। एक तो भगवान से, गुरु से अपनत्व विकसित करें। यदि अपनत्व विकसित करेंगे तो दोष तो आने जाने वाले हैं। ये तो ऐसे हैं जैसे कुत्ते बिल्ली घर में आए, आप घर थोड़ी ना छोड़ दोगे, कुत्ते बिल्ली आएंगे चले जाएंगे। लेकिन अपनत्व यदि है, आपका घर के साथ अपनत्व है, आप उसको छोड़ते नहीं हो। आपका अपने स्नेहियों से, संबंधियों से, कुटुंबियों से अपनत्व है, तो दोष हजार होने पर भी आप छोड़ते नहीं हो। तो अपनत्व यदि आपने बना लिया, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। दूसरा, अंतःकरण शुद्धि के अनेकों साधनों में से यदि कोई साधन हाथ नहीं आ रहा है तो तत्काल आप भगवान नाम का जप शुरू करें, आपके अंतःकरण की शुद्धि हो जाएगी। ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति।